हेलो गुड मॉर्निंग, नमस्कार। एक बार फिर से आप सबका स्वागत है wifistudy studios channel पे, which is a part of Unacademy. Very good morning to all and I hope कि सेशन में सब लोग जुड़ना शुरू हो चुके होंगे। Again a new week, Monday आ चुका है और मंडे वाला दिन एक ऐसा टाइम होता है जिस दिन कंटेंट जो होता है वो आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, राइट। तो बात करेंगे कि आज के सेशन में क्या क्या रहने वाला है, लेकिन उससे पहले जो सबसे पहला काम होता है, एक बार से लिंक को कॉपी करो और इसको अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिएगा। और एक बार इसको मैं भी शेयर कर देती हूँ ताकि जो स्टूडेंट्स वेट कर रहे होते हैं कि मैम शेयर करेंगी तो वो एक बार से ज्वाइन हो जाएंगे, ठीक है। सेकेंडली, एक अपना शेड्यूल बना लो और उस शेड्यूल में इस चीज़ को मेंशन कर लीजिए कि सुबह सात बजे का जो क्लास है वो आपको सात बजे देख के ही ख़त्म करना है। ये मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि फिर पूरे दिन का हो जाता है कि यार पढ़ना है पढ़ना है पढ़ना है, और लेकिन फिर वो क्लास जो है ना वो रह जाता है, ठीक है। तो एक बार से ये काम ज़रूर से कर लो कि अपना जो शेड्यूल अपना सेट करते हो उसके अंदर इस क्लास के टाइम को इसी टाइम पे फिक्स कर लीजिए, क्योंकि देखो अगर सुबह सात बजे भी नहीं उठ पा रहे हो and you are preparing for the exam तो कोई लॉजिक नहीं बनता यार, थोड़ी तो मेहनत करनी पड़ेगी, है ना। चलिए, ये जो कुछ लोग मार्च से अटैक कर रहे हैं ना, ये कहाँ कहाँ से घूम घूम के आए हैं, भगवान ही मालिक है इन लोगों का। चलिए, अब very good morning Supriya, Aman, Prerna, Vishal, Kavichandran, Ashish, Yash, Himanshu, Omkar, Bindresh, Vishal, Vinay Sharma, Praveen, Trinath, Sana, Khushboo, Nancy, good morning, good morning, good morning. मौसम, ड्रिप ड्रिप इरिगेशन, देखो ड्रिप इरिगेशन का वैसा वाला है, आप ये नहीं कह सकते कि सिंपली सिर्फ इंग्लैंड में ही होता है, ये आपको इसराइल के अंदर भी मिलेगा। और अगर आप देखोगे तो इसराइल के साथ में तो इंडिया ने टाई अप भी किया हुआ है ड्रिप इरिगेशन के लिए, ठीक है। तो आप ये सिर्फ नहीं कह सकते कि ये स्पेसिफिकली इसका है, ठीक है। सौभाग्य, केप कॉमरिन क्या है? लाडला प्रजापति, केप कॉमरिन जो है ये इंडिया का सदर्न मोस्ट पॉइंट है लैंड पर, लैंड पर ध्यान दीजिएगा, लैंड पर। कई बार ऐसा होता है पूछ लिया जाता है भारत का दक्षिणी बिंदु कौन सा है, तो आप आंसर क्या मार्क करके आओगे? तब तो आप आंसर सिंपली मार्क कर देते हो ना, आपका इंदिरा पॉइंट, पिग्मेलियन पॉइंट जिसे हम कहते हैं, यही तो होता है ना। लेकिन कई बार क्या होता है ना, क्वेश्चन में लिख के आता है कि लैंड पर कौन सा है, तो उसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा, ठीक है। चलिए, सौभाग्य, तरुण, आशीष, अरविंद, दीपक, सिद्धार्थ, सूरज, नितिन, Jalal, Pinky, good morning, Pramod, Sudhir, Anshika, Ayush, Avjesh, Vishnu, Khushboo, Akshay, Mandy, Surjeet, good morning. चलो अच्छा, शुरुआत करते हैं यहाँ पे कि आज के सेशन में क्या क्या रहने वाला है। काफ़ी सारा कंटेंट होगा क्योंकि ऑब्वियस सी बात है मंडे का दिन है तो कंटेंट थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है। और आज से जो आपके स्पेशल क्लासेस शुरू होंगे उनका शेड्यूल भी सुन लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है।
सबसे पहले न्यूज़पेपर एनालिसिस के साथ में आपको एमसीक्यू का सेशन मिलेगा जिसमें करीबन 11 या 12 सवाल हैं और इसके बाद में आपका वन लाइनर का सेशन होगा जिसमें आपको सिर्फ तीन न्यूज़ मिलेंगी जो कि सिर्फ और सिर्फ वन लाइनर के फॉर्म में ही आएगी, तो उसके ऊपर हमें पीएचडी नहीं करनी है, ठीक है। वैशाली, प्रीति, राजेश, सुनील, एकता, चिंटू, सुषमा, सचिन, प्रफुल्ल, मनीषा, रूबिक, ओके, रूबी, पूजा, राहुल, विशाल, अनमोल, चलो दीपक, सिलेक्शन, सुप्रिया, अनिमा, आमिया, चलो भैया पढ़ लेते हैं, ठीक है। सिलेक्शन पढ़ लो, पढ़ लो। देखो तन्मय, लक्ष्मी, पंडित जी, चलो भैया पढ़ लो। Saurabh, good morning, good morning. चलिए तो ये रहेगा आपका वन लाइनर। उसके बाद लास्ट में चल के हम लोग सितंबर से जुड़े हुए 2019 के जो क्वेश्चंस हैं उसको डिस्कस करेंगे। और कल मैंने सुबह आठ बजे से लेकर नौ बजे के बीच में सितंबर 2020 का जो Current Affairs है वो कवर कर दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो एक बार से जाके अनअकैडमी पे देख जरूर लीजिएगा, जरूरी है वो, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं थॉट ऑफ द डे से। देखो पहली चीज़ तो मैं आपको यही बोलना चाहूँगी, अक्सर क्या होता है ना, हम लोग कहते हैं कि एक मोटिवेशन चाहिए, एक मोटिवेशन चाहिए, बट वो जो मोटिवेशन है ना वो इंटरनली आता है। हम मैं आपको कुछ भी चीज़ें बता दूंगी, आज बोलूँगी, कल को आप वो खा जाओगे, भूल जाओगे और उसके बाद फिर से आप डीमोटिवेट होना शुरू कर दोगे। तो यार स्टीफन हॉकिंस या टिम कुक, ये कुछ ऐसे नाम हैं कि जिनके नाम सुनते ही आपके दिमाग में बहुत सारे ख्याल आना शुरू हो जाते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, स्टीफन हॉकिंस की बात करी जाए तो आपको पता है अभी कुछ टाइम पहले इनकी डेथ हुई है, लेकिन इनकी जो डिस्कवरीज हैं, इनकी जो बुक्स हैं, जब आप उसको पढ़ते हो तो आपको लगता है यार इस इंसान ने तो पूरी दुनिया के ऊपर राज कर लिया, वो वैसी वाली बात होती है। तो अगर एक ऐसा आदमी जो बोल नहीं सकता, चल नहीं सकता, लेकिन उसके जो विचार हैं, उसके जो थॉट हैं, वो इतने ज़्यादा पावरफुल हैं कि वो पूरी दुनिया को हिला सकता है, तो ऐसा काम आप क्यों नहीं कर सकते यार। दुनिया में अगर हर एक इंसान, अगर उसको हर एक फैसिलिटी मिल रही है, तो वो अगर काम नहीं कर पाएगा तो फिर दुनिया में कौन कर पाएगा। सुबह सात बजे उठने की जो मजबूरी है ना, मजबूरी शब्द हम यूज़ करेंगे क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं, मैम प्लीज़ टाइम चेंज कर लीजिए ना, मैम प्लीज़ मेक इट एट, तो वो वैसा वाला देखो नहीं हो सकता, ठीक है ना। अगर लाइफ में कुछ अचीव करना है थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। हर एक चीज़ हम आपको प्रोवाइड करा सकते हैं, सारी चीज़ें हम आपको बता सकते हैं, बट एग्जामिनेशन हॉल में जाके आपकी जगह पे हम एग्जाम नहीं दे सकते, ठीक है। तो थोड़ा सा अपने आप को बूस्टअप रखा करो, ज़रूरी होता है हमेशा। अगर हर चीज़ को नेगेटिव देखोगे, हर चीज़ के लिए यहाँ कुछ ना कुछ मीन में निकालते रहोगे, that is not good for your exams, ठीक है ना। एग्जाम के लिए वो अच्छा नहीं होता, राइट। चलिए, Bhupendra legend, Umesh, Sana, Pragya, Vineet, <coughs> Sumit, Isha, M M I Chaudhary, legend, Nancy, good morning. चलो अच्छा, अरे यार मैंने सारा केक नहीं खा लिया, अब कितनी बार बोलोगे यार। नहीं कोमल गुड मॉर्निंग। क्या हो गया?
Extremely sorry Komal, good morning and thank you Shalu, thank you. अभी तक तुम लोग बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हो या केक ऐसे ही रखा हुआ है, क्योंकि नवरात्रि चल रही है तो ऑब्वियस सी बात है कि केक अभी रखा ही होगा, बताना तुम लोग को भिजवा देते हैं, ठीक है। चलिए स्पेशल क्लासेस का शेड्यूल देख लो। दोपहर में दो बजे जून 2019, जुलाई 2019, अगस्त 2019, ये आपका मंडे टू फ्राइडे का शेड्यूल है, प्लीज़ इसको ध्यान रखिएगा। दोपहर में दो बजे क्लासेस होंगी तो इसको मिस मत करना। इसके अलावा आपका जो यूपीएससी का बैच स्टार्ट हुआ है, आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो। अभी इसमें एनसीईआरटी स्टार्ट हुई है, तीन या चार क्लासेस हो चुके हैं। कोड लगेगा यहाँ पे कृति टेन और आप इस बैच को ज्वाइन कर पाओगे। चाहे फिर आप यूपीएससी के लिए टू थाउजेंड ट्वेंटी वन या फिर स्टेट पीसीएस के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो गो विद दिस बैच। इसके अलावा देखो यहाँ पे एसएससी का बैच भी चल रहा है। अगर आप railway, Delhi police, UPSI, NDA, CDS किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो जिसके अंदर जीएस आता है तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा इसमें अभी साइंस चल रहा है, जब ये खत्म होगा तो इसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी सारे सब्जेक्ट्स हम ही आपको पढ़ाएंगे। जब आप ये बैच ज्वाइन करोगे तो आपको मैथ्स, इंग्लिश और रीजनिंग भी मिल जाएगा। कोड क्या? सेम कृति टेन, ठीक है। <coughs> All set, thank you Sanchi, thank you. चलो भैया, जिंगपिंग राजपूत सब लोग यहाँ पर आ ही चुके हैं, विनोद भी आ चुके हैं यहाँ पे, रूबिक भी आ चुके हैं। एक बार से सेशन का जो लिंक है इसको कॉपी करके अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिए ताकि बाकी लोग भी सेशन में जुड़ पाएँ। और अब हम लोग यहाँ पे शुरुआत करेंगे सेशन की। मिस्टर बंगाली, लिप्सा, अर्जुन, Harish, Jyoti, Vinod, Pooja, Anurag, good morning guys. और अब यहाँ पे करेंगे सुचित्रा, गुड मॉर्निंग। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, पढ़ना शुरू करेंगे। रामसर साइट के अभी बता रहे हैं, अभी बताते हैं। रामसर साइट के ऊपर क्वेश्चन आएगा, देखो बताते हैं, सुनिए। पहला सवाल आपके सामने, फरजाद बी गैस फील्ड जो है आपको बताना है कि कौन सी कंट्री के पास में है या फिर ये कौन सी कंट्री के एरिया के अंदर आता है। आपसे क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है। तो पहले तो जल्दी से इसका आंसर करके बताओ, तब तक मैं आपको बाकी चीज़ें यहाँ पर बता दूँ। सबसे पहला ऑप्शन लिखा हुआ है सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेबिया की अगर हम बात करें तो आपको पता है जी ट्वेंटी का जो सम्मेलन है ट्वेंटी ट्वेंटी का, इसका आयोजन सऊदी अरेबिया में किया गया। अगर आपसे पूछा जाए कि जो जी ट्वेंटी है इसका सम्मेलन दो हज़ार इक्कीस में कहाँ पर होगा तो इटली हो जाएगा। और अगर दो हज़ार बाईस पूछा जाएगा तो इसका आंसर क्या मार्क करोगे, इंडिया मार्क करोगे। सऊदी अरेबिया की कैपिटल क्या हो जाएगी, रियाद हो जाएगी। और यहीं पर आपको जेदा नाम की एक जगह भी देखने को मिलती है। मक्का, मदीना, ये जो आपकी होली प्लेसेस हैं ये भी आपको इसी जगह पर देखने को मिलेगी। जेदा नाम का ये जो वर्ड है ये मैंने इसलिए यूज़ किया क्योंकि अभी कुछ टाइम पहले जिबूती के अंदर एक वो आपने देखा था ना कि एक कोड ऑफ कंडक्ट था जिसको साइन किया, इंडिया जो है वो ऑब्जर्वर बन गया है, तो उसका जो दूसरा नाम था ना, वो दूसरा नाम क्या है यहाँ पर, जेदा है। कहाँ पर, सऊदी अरेबिया के अंदर। सऊदी अरेबिया का अगर आप एरिया देखोगे तो ये आपका अरेबियन पेनिनसुला है और पूरे वर्ल्ड का जो सबसे बड़ा आपको क्या देखने को मिलता है, पेनिनसुला यानी कि प्रायद्वीप, वो कौन सा है, that is also Arabian peninsula, ठीक है। देखो आधे आंसर यहाँ पे कतर कर रहे हैं, मतलब गजब ही हो यार। <coughs> दिव्यांशी आ, नहीं बेटा, बैंकिंग के लिए तो अभी ऐसा कोई बैच नहीं है, ठीक है ना। चलो फिलहाल इसका आंसर करके बताओ।
हाय हाय भूपेंद्र, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसका आंसर बोलो, कतर कहाँ से मार्क कर रहे हो यार? इसका आंसर क्या हो जाएगा? ईरान इसका आंसर बनेगा। पहले जरा कतर भी घूम लेते हैं। कतर की कैपिटल हो जाएगी दोहा, और यहाँ पे फीफा जो है 2022 में इसका आयोजन किया जाएगा। कुवैत की बात करोगे, कुवैत की कैपिटल क्या हो जाएगी? कुवैत सिटी रहेगी। और नीदरलैंड्स के बारे में अभी बात करेंगे। देखो चल क्या रहा है यहाँ पर, ईरान आपको पता है कि ये एक ऐसी कंट्री है जहाँ पे अभी हाल ही में यूएसए ने काफ़ी सारे सेंक्शंस लगाना शुरू किया है। सेंक्शंस का मतलब ये होता है कि अगर मान लो कि कोई भी एक ऐसी कंट्री है जो अपनी मर्जी से कोई भी ट्रेड करना चाहता है, कोई भी व्यापार करना चाहता है, या फिर किसी भी कंट्री के साथ में कोई एमओयू साइन करना चाहता है, तो वो अपने हिसाब से कर सकता है। लेकिन ईरान के ऊपर यूएसए ने लगाए हुए हैं बहुत सारे सेंक्शंस। अब क्या हो रहा है यहाँ पर कि यहाँ पर एक गैस फील्ड था, तो इंडिया ने ये सोचा हुआ था कि ये जो गैस फील्ड है इसके ऊपर जो जितना भी काम किया जाएगा कि यहाँ से किस तरीके से गैस को निकालना है, उसको किस तरीके से प्योरीफाई करना है, कैसे रिफाइन करना है और कैसे इसको अलग अलग कंट्रीज में भेजना है, ये सारा का सारा काम करने के लिए ईरान ने टाई अप किया था किसके साथ में? इंडिया के साथ में। इंडिया की कौन सी कंपनी है? तो आप देख सकते हो ओएनजीसी जो कंपनी है इंडिया की, इनके साथ में टाई अप किया गया था और काफ़ी अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट भी किया गया था। इन्वेस्टमेंट का अमाउंट एग्जाम में नहीं आएगा, आप स्किप कर सकते हो। अब सुनना <clears throat> हुआ क्या यहाँ पर, जब ये पूरा का पूरा जो गैस फील्ड था इसके लिए पूरी तैयारी हो चुकी। अब पूरी तैयारी होने के बाद ईरान क्या कह रहा है? ईरान कह रहा है कि ये जो गैस फील्ड है जिसके लिए मैंने इंडिया के साथ में टाई अप किया था, अब मैं चाहता हूँ कि इस पूरी ऑयल फील्ड को डेवलप कौन करे, तो ईरान की ही कोई कंपनी हो जो कि इसको डेवलप करे, क्योंकि हम अपने यहाँ की जितनी भी डोमेस्टिक कंपनीज हैं उसको बढ़ावा देना चाहते हैं। डोमेस्टिक कंपनीज का मतलब ये हो गया जैसे कि इंडिया है ना, अब इंडिया भी प्रेजेंट टाइम में क्या कर रहा है, आत्मनिर्भर बन रहा है। आत्मनिर्भर बनने का क्या मतलब है, बाहर से जो भी चीज़ें हम इंपोर्ट करते हैं, जैसे कि देखो अभी फ्रिज वगैरह जो है इन सब के ऊपर कह दिया गया है कि हम इसका जो इम्पोर्ट है वो नहीं करेंगे, उसके ऊपर प्रतिबंध लगा देंगे, जो हमारे ही देश के अंदर बनेगा हम उसको यहाँ पे खरीदना शुरू करेंगे। ये बात अभी हाल ही में हुई थी। नाउ द पॉइंट इज कि एक तरफ तो आप हमसे कह रहे थे कि हम यहाँ पे क्या करेंगे, डेवलपमेंट आपसे कराएंगे, और अब आप यहाँ पे कह रहे हो कि अब आप हमारे साथ में काम नहीं करना चाहते, तो हमारे लिए क्या ज़रूरी हो गया, इसकी लोकेशन पता होनी चाहिए और इसका रीज़न पता होना चाहिए। कितने लोगों को इसका रीज़न समझ में आ गया ये बताओ, <coughs> जल्दी बताओ। हाँ सेम होती है बेटा, वो सेम होती है। जल्दी बताओ कि इसका रीजन क्या बनेगा। क्या आप ये कह सकते हो कि इसका रीजन जो है वो चाइना है? अगर हाँ तो कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ। भैया सेशन को लाइक और शेयर कर दो, इतना कहलवाया मत करो यार। देखिएगा अब सुनना काम की बात क्या है। सबसे पहली काम की बात यहाँ पे आ गई पी फाइव प्लस वन। ये एक एग्रीमेंट साइन किया गया था किसके किसके बीच में, ये पांच कौन है, यूएन के जो पांच परमानेंट मेंबर्स हैं इनके साथ में मिलकर एक एग्रीमेंट साइन किया था किसने, ईरान ने। और इसमें एक और कंट्री जोड़ी गई थी और वो वन वाली कंट्री कौन सी है, जर्मनी है।
जिसमें कहा गया था ईरान से कि आप किसी भी तरीके का जो न्यूक्लियर वेपन बनाते हो वो बनाना बंद कर दो, आपको इन फ्यूचर कभी भी ज़रूरत होगी तो हम आपके साथ में खड़े हैं। और ये वाला जो यूएन के अंदर पांच परमानेंट मेंबर आते हैं, उन पांच में से जो सुपर पावर बना बैठा है वो कौन है? That is USA. यानी कि जो ट्रंप चचा है वो यहाँ पे सुपर पावर बने बैठे हैं। तो इन्होंने कहा था कि तुम अपने यहाँ पे काम मत करो, हम तुम्हारा यहाँ पे सपोर्ट करेंगे। अब ये जो सपोर्ट कर रहे थे, अब इन्होंने इस पूरे के पूरे एग्रीमेंट से अपना नाम ले लिया है वापस। नाम वापस लेने के बाद तो सेंक्शंस बढ़ाते ही जा रहे हैं। तो भैया अब इस गैप को, ये जो गैप बना है, इस गैप को कोई ना कोई तो फिल करेगा। तो वो कोई ना कोई फिल करने वाली कौन सी कंट्री आ गई है? चाइना आ गई है। सुनिएगा, आपको अगर याद आ रहा हो तो कुछ टाइम पहले मैंने आपको बताया था चाबहार बंदरगाह के बारे में, चाबहार पोर्ट के बारे में बताया था। तो आपको याद होना चाहिए कि पहले तो इंडिया इसको डेवलप कर रहा था, अभी कुछ टाइम बाद ये हुआ था कि चाबहार पोर्ट से जो आगे का रास्ता जा रहा था, है ना, जो पूरा आगे का रास्ता जा रहा था, उसके लिए चाइना ने कहा था कि हम इन्वेस्टमेंट करेंगे। तब भी इंडिया के साथ में यहाँ पे थोड़ा सा बवाल हो गया था, राइट। अब जरा सुनिएगा लोकेशन। अगर आपसे पूछा जाता है कि इसकी पर्टिकुलर लोकेशन कहाँ पर है तो अभी हम आपको बता देंगे। अरे भाई जितेंद्र, मुकेश, बबली भैया ए, एक बार से जरा ध्यान रखा करो। स्टार्टिंग में जितने भी मेरे को नाम दिख रहे होते हैं मैं सारे नाम ले लेती हूँ, ठीक है ना। नाम उतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है जितना इंपॉर्टेंट आपका काम होता है। काम यहाँ पर बहुत ज़्यादा मैटर करता है कि आप जो चीज़ें कर रहे हो वो कितनी ज़्यादा यहाँ पे अच्छी हो सकती हैं। तो अभी जब हम पढ़ा रहे हैं तो पढ़ाई करते रहो, कोई प्रॉब्लम उसमें नहीं है। बट बार बार अगर हम नाम लेने पे ही कॉन्सेंट्रेट करेंगे तो फिर हम पढ़ाएंगे कब, है ना। तो थोड़ा सा यहाँ पे कॉपरेट कर लिया करो, राइट। चलिए अच्छा, अब सुनो यहाँ पर द पॉइंट इज, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये आपको पर्शिया की खाड़ी देखने को मिल रही है, है ना। ये क्या है? पर्शिया की खाड़ी। ये रहा ईरान, और ईरान के ऊपर की साइड पे देखोगे तो ये रहा कैस्पियन सी। अब देखो ईरान की कैपिटल क्या है? तेहरान। और इसी जगह पर आपको एक जगह देखने को मिलती है जिसका नाम क्या है? रामसर। क्या नाम है? रामसर। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि रामसर कन्वेंशन क्या है, या मैं आपसे पूछूं कि जो वेटलैंड डे बनाते हैं उसका यहाँ पे रामसर से क्या लेना देना है, तो रामसर बेटा कुछ है नहीं। किसी ने यहाँ पे भी पूछा था यहाँ पर रामसर के बारे में, तो रामसर एक जगह का नाम है। ये जगह कहाँ पर है? ईरान के अंदर है। यहाँ पे कॉन्फ्रेंस हुई थी किस चीज़ के लिए? वेटलैंड्स के लिए, और इसको यहाँ पे रामसर कन्वेंशन का नाम दे दिया गया। मेरा आपसे सवाल, अगर मैं आपसे कहूँ रामसर कन्वेंशन के अंदर टोटल इंडिया की तरफ से जो साइट्स हैं वो कितनी हैं? 38 हैं। और इस 38 में अगर देखा जाए तो जो सबसे पहली वाली है वो कौन सी है? चिल्का लेक है। आप मुझे ये बताओ उत्तराखंड से अगर देखा जाए तो कौन सी वाली साइट है जिसको अभी हाल ही में इसके अंदर जोड़ा गया है? उत्तराखंड से कौन सी ऐसी साइट है जिसको अभी हाल ही में इसके अंदर जोड़ा गया है? जल्दी आंसर करो, <coughs> आंसर करके बोलो फटाक से।
अभी लेटेस्ट मैंने बताया था उत्तराखंड, अभी शायद परसों की ही बात है, जल्दी से सबका आंसर आना चाहिए। अब देखो एक सवाल और बन जाता है कि ये जो आपका रामसर नाम की जगह है ना, अगर देखा जाए तो ये कौन सी वाली वाटर बॉडी के पास में है, तो ये कैस्पियन सी के पास में है। और ईरान की जो लोकेशन आप देख सकते हो तो यहाँ नीचे के साइड पे पर्शिया है, ऊपर की साइड पे क्या है, कैस्पियन है। और इसी पर्शिया में ही आपको जगह नजर आ रही है जिसका नाम क्या है यहाँ पे, ये ऑयल फील्ड। तो अगर सवाल बने कि ये जो ऑयल फील्ड है ये कैस्पियन के एरिया में है या फिर आपके उस पर्टिकुलर एरिया में है जहाँ पे आपको पर्शिया मिलता है, तो आंसर क्या हो जाएगा, पर्शिया। <clears throat> क्या क्या आंसर बता रहे हो भैया? आसान, बिल्कुल करेक्ट है यहाँ पे सत्यम। आसान जो नाम की जगह है, आसान कन्वेंशन जो है यहाँ पे जो एक कंजर्वेशन साइट जो बनाई गई है उत्तराखंड के अंदर, उसको अभी हाल ही में इसके अंदर क्या किया गया, ऐड किया गया। अब जरा सुनिएगा, यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक चाबहार पोर्ट बना हुआ है, राइट। और इसके बगल में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या है, ग्वादर पोर्ट है। चाइना ने क्या किया था, चाइना ने सोचा कि इंडिया के ऊपर हम नजर रख लेंगे, कैसे, ग्वादर पोर्ट को डेवलप करके। तो चाइना तो बड़े मजे में डेवलपमेंट कर लिए, और पाकिस्तान तो वैसे भी समझ ही रहे हो यहाँ पे कि चाइना जो है वो पूरा पूरा पाकिस्तान ले उड़ा है। दूसरी तरफ इंडिया ने सोचा कि भैया तुम अगर ग्वादर पोर्ट को डेवलप करोगे तो हम तुमसे दो कदम आगे जाएंगे, और इंडिया ने यहाँ पर चाबहार पोर्ट को डेवलप किया। अब जरा सुनना काम की बात एक और, चाबहार पोर्ट जो है इसकी कनेक्टिविटी कांडला पोर्ट के साथ में है। कांडला पोर्ट कहाँ पर है, गुजरात के अंदर, और इसका दूसरा नाम क्या है, दीनदयाल उपाध्याय पोर्ट। अगला देखो इसकी जो दूसरी वाली कनेक्टिविटी है वो किसके साथ में है, मुंबई के साथ में है, और मुंबई के अंदर जवाहर पोर्ट। दोनों ही नाम याद रखिएगा, एग्जाम में आपसे घुमा फिरा के कैसे भी सवाल पूछा जाए then you should have the answer. Exactly Vipin बिल्कुल सही बात है, विपिन आपके कमेंट शो हो रहा है, और हाँ वो बिल्कुल देहरादून के अंदर ही, बिल्कुल सही बात है, ठीक है ना। कितनी खुशी देखो, मतलब खुशी की तो बात ही खत्म हो जाती है ना। अगला देखो, एक ऑप्शन लिखा हुआ था नीदरलैंड्स का, है ना। तो देखिए इंडिया ने अभी हाल ही में नीदरलैंड के साथ में टाई अप किया है ई हेल्थ इनिशिएटिव्स के लिए। किसके लिए? ई हेल्थ इनिशिएटिव्स के लिए। इसका मतलब ये है कि जो मेडिकल सर्विसेज प्रोवाइड करी जाती हैं अब ये आपको ऑनलाइन मोड पे प्रोवाइड करी जाएंगी। इंडिया और नीदरलैंड्स के बीच में इसके ऊपर टाई अप किया गया है, या हम ये कह सकते हैं कि डिजिटल मोड पे सारी चीज़ों को प्रोवाइड किया जाएगा। अब सुनो, नीदरलैंड से सवाल क्या पूछा जाएगा, जरूरी थोड़ी ना यही आ जाएगा। इसकी कैपिटल बोलो, एम्स्टर्डम। कैपिटल क्या हो जाएगी? एम्स्टर्डम। करेंसी क्या होगी? यूरो। कहाँ पर है ये? यूरोप के अंदर। अगला पॉइंट, यहीं पर आपको हेग मिलेगा और हेग के अंदर आपको दो यहाँ पर क्या मिलेंगे, नेशनल, दो प्लेसेस और देखने को मिलती हैं। आ, हाँ भाव्या, तो इसमें इतनी सॉरी गुस्से वाली इमोजी बनाने की क्या जरूरत है? हाँ हाँ बेटा, हाँ हाँ बताओ कितनी बार हाँ बोले।
चलिए अच्छा, अब सुनो, हेग के अंदर आईसीजे है और यहाँ पे आईसीसी, दोनों का आपको हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। कभी कभी तो मुझे डर लगता है कि ऐसा ना हो कि हमारी जो टीम है वो बैठ के पूरा क्लास देखे और मेरे क्लास ख़त्म होने के बाद में वो बोले कि यहाँ पे कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनका नाम आप निकाल लें और कहें कि भैया कल से यही वो बच्चे हैं जो सुबह सात बजे का क्लास लेने वाले हैं। मुझे तो बड़ी टेंशन होने लगी है, तुम लोगों से डर वर लगने लगा है कि इतने सारे पॉइंट हम बता चुके हैं कि तुम लोग पता नहीं कब कौन सा पॉइंट कहाँ पे बोल दो, है ना महिमा? चलिए अच्छा, निकिता बहुत बढ़िया। चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर टू देखिएगा। सवाल में आपसे पूछा जा रहा है एससीओ के अंदर टोटल आपको कितनी कंट्रीज देखने को मिलती हैं। अब आप सोच रहे होंगे अरे यार फिर से एससीओ आ गया, अरे मैं क्या करूं, फिर से एक नई चीज होने जा रही है एससीओ के अंदर। सुन लीजिएगा, इसका फुल फॉर्म क्या है? शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बीजिंग के अंदर है। इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखिएगा। शंघाई नाम सुन के हो सकता है आप आंसर जो है वो शंघाई मार्क करके चले आओ, बट चाइना का जो जगह है कौन सी शंघाई, वहां पे हेडक्वार्टर नहीं है, हेडक्वार्टर इसका बीजिंग के अंदर है। ठीक है, सेकेंड पॉइंट समझिएगा, बीजिंग जो है इसका पुराना नाम क्या था? पीकिंग है। और यहीं पे अगर आप देखेंगे तो ये किसकी कैपिटल है? चाइना की कैपिटल है। चाइना की करेंसी अगर पूछी जाएगी तो रेनबी मार्क करके आओगे। और ये ध्यान रखना एससीओ की जो अभी हाल ही में बैठक चल रही है इसका आयोजन कहाँ पर हो रहा है? रशिया के अंदर हो रहा है। बट एक पॉइंट जो आपको और याद रखना है वो क्या है, रशिया के अंदर एससीओ की बैठक तो हो रही है, बहुत अच्छी बात है, बट काफकोस नाम की जो एक्सरसाइज है इसका आयोजन भी किया गया था एससीओ के देशों के द्वारा, जिसमें से इंडिया वो कंट्री है जिसने अपना नाम वापस ले लिया था। अगर आपको याद आ रहा हो कि इंडिया ने नाम वापस लिया था because of China and because of Pakistan. ठीक है, इसका आंसर बोलो क्या बनेगा? Eight is the right answer. बहुत बढ़िया। देखो मतलब अभी भी कुछ ऐसे हैं जो छह बोल रहे हैं, जो छह बोल रहे हैं, पता नहीं कब हमने छह पढ़ा दिया है। खैर इसका आंसर क्या हो जाएगा? एट हो जाएगा। अब देखो एससीओ की जब हम बात कर रहे हैं तो होने क्या जा रहा है, अब नया क्या होने जा रहा है। एससीओ के अंदर अगर आप देखेंगे तो एक स्टार्टअप फोरम बनाया जा रहा है और इसको लॉन्च किया जाएगा कब? ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ October को। क्या होगा इसमें समझिएगा। देखो हम लोग जब इंडिया में बात करते हैं तो इंडिया के अंदर आपने देखा है कि काफ़ी सारे स्टार्टअप्स हैं, यानी कि कुछ ऐसी कंपनीज होती हैं जो अपना खुद का काम नया नया शुरू करती हैं और उसको यहाँ पे फंडिंग प्रोवाइड करी जाती है और वो अपना डेवलपमेंट करना शुरू करती हैं। यही तो होता है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक स्टार्टअप फोरम बनाया जाएगा कि वो कंट्रीज जो एक पर्टिकुलरली किसी स्टार्टअप को शुरू करना चाहती हैं तो उनके लिए सारी की सारी जो आठ के आठ देश हैं वो क्या करेंगे, फंडिंग करेंगे, मिलके एकजुट होकर फंडिंग वगैरह करी जाएगी। ठीक है, कब लॉन्च होगा? ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ October को लॉन्च होगा। ठीक है, नो इश्यूज। लेकिन अभी आपको अगर याद आ रहा हो एक और चीज कि एससीओ के अंदर, एससीओ के अंदर जो हेड ऑफ गवर्नमेंट्स की मीटिंग होने वाली है, देखो शब्दों का फेर है, थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, शब्दों का फेर है। सिर्फ अगर एससीओ लिखकर आएगा तो रशिया मार्क करोगे, एससीओ हेड ऑफ गवर्नमेंट्स अगर लिखकर आएगा तो इसकी बैठक का आयोजन कहाँ पर होगा? इंडिया के अंदर होगा। अच्छा, अब एससीओ की बात करी जा रही है तो इसको बनाया कब गया है? 2005, अब 2001 में। और पहले इसका नाम क्या था? एस फाइव। पहले क्या नाम था? एस फाइव, क्योंकि पहले इसके अंदर सिर्फ पांच ही देश हुआ करते थे।
बाद में इसमें और कंट्रीज को जोड़ा गया है, तीन और देशों को जोड़ा गया है। कौन कौन से? उज्बेकिस्तान, इंडिया एंड पाकिस्तान। ये दोनों आपसे पूछे जा सकते हैं कि इन दोनों को कब जोड़ा गया है, तो आंसर क्या हो जाएगा? 2017। अगला पॉइंट याद रखिएगा कि एससीओ की 2019 में जो बैठक हुई थी वो कहाँ हुई थी? बिश्केक यानी कि किर्गिस्तान के अंदर इसका आयोजन किया गया। अब जरा सुनना, एससीओ से जुड़े हुए कुछ और भी अच्छे अच्छे टर्म्स हैं, लेकिन उससे पहले स्टार्टअप की अगर बात करी जाए, इंडिया की रैंकिंग कितनी है? आपको याद आ रहा होगा स्टार्टअप इकोसिस्टम एक रैंकिंग लॉन्च करी गई थी पूरे इंटरनेशनल लेवल पर, उसमें इंडिया की रैंकिंग कितनी है? उसके अंदर इंडिया की जो रैंकिंग है वो कितनी है? ट्वेंटी थर्ड नंबर पे आपको देखने को मिलती है। ठीक है, चलो अब सुनो, सबसे पहली चीज एससीओ। आपको याद होगा कि अभी हाल ही में एक जस्टिस मीट ऑर्गेनाइज करी गई, जिसको हेड किसने किया? इंडिया ने हेड किया। और ये जो जस्टिस वाली है इसके अंदर जितने भी लॉ मिनिस्टर्स हैं, है ना, उन सब ने पार्टिसिपेट किया था। तो अब आप पहले तो मुझे ये बताओ इंडिया के लॉ मिनिस्टर का नाम क्या है, फटाक से कमेंट सेक्शन में आंसर लिख के बताओ। इजी क्वेश्चन है, कुछ भी यहाँ पे मैंने आपसे, Abhijeet, Ajay correct, Sneha right answer, Govind right answer, Saurabh right, Sana right. जल्दी से आंसर करके बताओ कि अगर मैं आपसे पूछूं लॉ मिनिस्टर कौन है। देखो ये बैठक अभी हाल ही में हुई थी, तो सवाल जो है वो आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि इंडिया ने इसको हेड किया है ना। अगली चीज़ ये याद रखिएगा कि ये तो हो गया एससीओ, लेकिन अगर आपसे पूछा जाता है एनडीबी बैंक के बारे में तो ये ध्यान रखना इसका जो हेडक्वार्टर आपको मिलेगा वो कहाँ पर है, वो शंघाई के अंदर है। बट इसको बनाया किसने है, तो इसको बनाया गया है किसके द्वारा, ब्रिक्स के द्वारा बनाया गया, ठीक है ना। भैया सेशन को जरा लाइक और शेयर करो, आज ज्यादा पेपर वेपर लगे हैं क्या? पेपर तो एक ही है ना आज। रविशंकर प्रसाद जी, देखो वो बिल्कुल वैसी वाली बात है यहाँ पर कि अगर लॉ तोड़ोगे तो भैया प्रसाद तो बटेगा, किस चीज़ का प्रसाद, चालान का प्रसाद। तो बस इस तरीके से करके उसको याद कर लो, यहाँ पर नाम इजीली याद हो जाएगा। अच्छा अब देखो मीटिंग्स इतनी सारी हो ही रही हैं, <laughs> तो एक और मीटिंग यहाँ पर होती हुई, जब से ये डिजिटल मोड पे हम लोग क्या आ गए, हर दिन कोई ना कोई मीटिंग होती है और पढ़ना हम लोग को पड़ता है, है ना। ये ये दुख तुम लोग का भी है कि सिर्फ मेरे ही दुख है? अगर तुम लोग का भी दुख है तो बता देना एक बार से। सुनिएगा जरा, 102 नंबर की वर्ल्ड बैंक की मीटिंग का ऑर्गेनाइजर मतलब ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, इंडिया की तरफ से पार्टिसिपेट कौन कर रहा है वो हमारे लिए जानना जरूरी है। भैया वर्ल्ड बैंक है तो फाइनेंस मिनिस्टर ही करेंगी, यानी कि निर्मला ताई जो हैं वो इसको क्या कर रही हैं, इंडिया की तरफ से हेड करेंगी, ठीक है। कौन? निर्मला सीतारमन जी। अच्छा एक चीज़ और, जब हम वर्ल्ड बैंक गए हैं तो इसका हेडक्वार्टर भी देख ही लेते हैं, तो इसका हेडक्वार्टर क्या हो जाएगा, वॉशिंगटन डीसी हो जाएगा। और ये भी ध्यान रखिएगा इसके हेड कौन हो जाएंगे, डेविड मालपास हो जाएंगे। डेविड मालपास जो हैं तो ये कहाँ से बिलोंग करते हैं, यूएसए से बिलोंग करते हैं। और इसका पुराना नाम क्या है, ब्रिटेन वुड्स है, ठीक है। क्या नाम है, ब्रिटेन वुड्स है। और आईएमएफ का भी पुराना नाम क्या है, ब्रिटेन वुड्स है। निर्मला सीतारमन जी की बात करी जाए तो अभी जीएसटी को लेके काफी ज्यादा चर्चाएं जो हैं वो ये क्या कर रही हैं, यहाँ पे सुर्खियों में देखने को मिल रही हैं। तो जीएसटी से amendment number 101, bill number 122, article number ये हो जाएगा। बस इतने में तुम लोग को इतना रट जाना चाहिए, बाकी सब भले ही खा जाओ, डजेंट मैटर, ठीक है।
ओके, हाय हाय, रो मत नूरी, रो मत, रो मत, देखो कुछ हो नहीं सकता, पढ़ना तो पड़ेगा। अगला सवाल बताइए, ग्लोबल हंगर इंडेक्स के अंदर इंडिया की रैंकिंग क्या है? ये बड़ा लाजवाब क्वेश्चन है, मतलब ये तो यार वैसा वाला सवाल है। रोहिणी ठीक है, एक्ट ऑफ गॉड वाली आंटी, यार तुम लोगों को जब से ये पढ़ाया है ना तब से तो तुम लोग यार ऐसे मत किया करो, दिस इज नॉट गुड, ऐसे नहीं करना होता है, ठीक है। चलिए बताइए इंडिया की रैंकिंग क्या है? इंडिया की रैंकिंग हो गई है 94 और लास्ट टाइम अगर आपको याद हो तो इंडिया की रैंकिंग कितनी थी? 102। एग्जाम में यहाँ से सवाल जो है वो बनते ही बनते हैं, तो दिस इज इंपॉर्टेंट, इसको मार्क कर लीजिएगा। अब देखो एक चीज समझना, पिछली बार जो इंडिया की रैंकिंग थी वो इतने देशों में से थी और इस बार जो इंडिया की रैंकिंग है वो इतने देशों में से आई है। तो ऐसा नहीं है यहाँ पर आ, आ, प्रियांशु डफ के लिए आप क्या पूछना क्या चाह रहे हो बेटा? देखो अगर कोई भी क्वेश्चन है जो मिस हो जाता है तो प्लीज थोड़ा सा वेट कर लिया करो, रिप्लाई आपको मिल जाएगा। अब यार कल के दिन तो मत ही एक्सेप्ट करते कि मैम कुछ रिप्लाई करेंगे, एक दिन तो दे दिया करो यार, एक दिन तो जीने के लिए दे दो, है ना। चलो आई विल रिप्लाई, अगर आपने कोई मैसेज किया होगा तो आई विल रिप्लाई. अब सुनो जरा, बहुत ही धमाकेदार ये न्यूज़ है, अभी कहेंगे मैम इसमें धमाका क्या हुआ है, सुनिएगा समझिएगा। देखो इंडिया की जो रैंकिंग है वो अभी आपको ये देखने को मिल रही, तो आप तो बड़े खुश हो गए होंगे, अरे मैम पिछली बार 102 थी, इस बार 94 हो गई है, इससे अच्छा क्या हो सकता है। जरा सुनिएगा इससे अच्छा क्या हो सकता है। ये जो 88 नंबर देख रहे हो ना, इस इंडेक्स के अंदर 88 नंबर पे कौन रहा है? पाकिस्तान। मतलब पाकिस्तान के अंदर अगर देखा जाए तो इतना अच्छा खाना मिल रहा है कि वहां पे कोई समस्या ही नहीं आ रही है। इंडिया से आगे निकल गया है कौन? पाकिस्तान। आगे सुनो, अगर आपसे पूछा जाए कि अफगानिस्तान की रैंकिंग क्या है, तो अफगानिस्तान की अगर रैंकिंग पूछेंगे तो ये कितने पे आ जाएगा? 99। और अगर पड़ोसी देशों के हिसाब से देखा जाए तो इंडिया के जितने भी पड़ोसी देश हैं उसमें से सिर्फ अफगानिस्तान ऐसा है जो इंडिया के बाद में आ रहा है, वरना बाकी सारे के सारे इंडिया से पहले आ रहे हैं। सुनिएगा, नेपाल 73, बांग्लादेश अगर पूछा जाएगा 75। मतलब देख रहे हो इंडिया की कंडीशन क्या है। देखो ये एक वैसी वाली सिचुएशन है कि बहुत ही ज़्यादा बुरी होती जा रही है। अब मान लो कि अगर आपसे पूछा जाए जीरो, है ना, अगर कहा जाए कि रैंकिंग में जीरो नंबर पे कौन है, तो भैया जीरो का मतलब ये हो गया कि सबसे बेस्ट कंडीशन है, है ना। और अगर 107 पूछा जाएगा तो वर्स्ट कंडीशन है, सबसे बेकार कंडीशन है। तो 107 पे कौन सी कंट्री है, तो 107 पे कौन सी कंट्री आ रही है? चाड आ रही है। कौन सी है? चाड आ रही है, ठीक है। चाड कहाँ पे? अफ्रीका के अंदर लोकेटेड है। अब दूसरा पॉइंट समझिएगा, इंडिया की रैंकिंग ये देखने को मिल रही है तो ये बहुत ही ज़्यादा खराब रैंकिंग है। अगर आप यहाँ पर देखो, इस चीज़ को समझो, तो ये मत सोचना कि इस बार इतने में से है, तो बेटा पिछली बार तो इतने में से थी ना, और तब इंडिया की रैंकिंग ये थी। अब आपके दिमाग में चल रहा होगा ये जो रैंकिंग होती है ये किस आधार पर होती है, किस बेसिस पे होती है, तो ज़रा सुनिएगा। पहली चीज़, ये जो रैंकिंग होती है इसके अंदर चार चीज़ें आती हैं। सबसे पहला आता है यहाँ पे अंडर न्यूट्रिशन, ठीक है, मतलब अगर कोई भी बच्चा है तो उसको इंडिया के अंदर कितनी ऐसी चीज़ें खाने को दी जा रही हैं जिसके अंदर न्यूट्रिशन का जो लेवल है वो बहुत अच्छा है। एक तरफ तो हम कहते हैं कि इंडिया जो है वो माल न्यूट्रिशन से मुक्त हो जाएगा, हम टारगेट यहाँ पे सेट कर लेते हैं, लेकिन सिर्फ टारगेट सेट करने ही तो सारा काम थोड़ी ना होता है। हम कहते हैं कि हम पोषण अभियान चलाएंगे, पोषण अभियान से जो ये सारी प्रॉब्लम है ये सारी की सारी सॉल्व हो जाएंगी, ऐसा थोड़ी ना है। अगला देखो स्टंटिंग, देखो अगला क्या है यहाँ पे स्टंटिंग। स्टंटिंग का मतलब क्या है कि बच्चे की जितनी एज है उसके हिसाब से उसकी ग्रोथ नहीं हो पा रही, मतलब उसकी हाइट ही नहीं इंक्रीज हो पा रही है। ऐसे भी बहुत सारे बच्चे हमारे देश के अंदर हैं जो इस चीज़ का शिकार होते जा रहे हैं। तो देखो जब तक प्रॉपर तरीके से खाना नहीं होगा, इसीलिए तुम लोग से बोलते हैं कि जो भी चीज़ें आप लोग करते हो, इतनी मेहनत आप लोग करते हो, बट खाना उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रॉपर फूड आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। एग्जैक्टली 76 का, अरे 76 का तो रेशियो वो है जो पेपर में है, but this is not the reality, ये आप भी जानते हैं, this is not the reality. अब जरा सुनिएगा, 2006 में इस रैंकिंग को सबसे पहली बार जारी किया गया था और इस बार का जो एडिशन आया है वो आपका फिफ्टींथ नंबर का एडिशन है। सेकेंड पॉइंट जो आपको याद रखना है वो क्या हो जाएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान से सुनना। देखो इंडिया की रैंकिंग तो हमने जान ली, इंडिया की रैंकिंग कितनी है यहाँ पर देख ली, ठीक है। बट अगर आपसे पूछा जाए कि ये जो रैंकिंग है इसको जारी कौन करता है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर ये जो रैंकिंग है ये जारी करी जाती है एक, आप कह सकते हैं नॉर्मली एक एनजीओ के थ्रू इसको जारी किया जाता है, जिसका नाम क्या है, वेल्दर हंगर इंडेक्स के नाम से इसको ये जारी करते हैं, ठीक है। इसका सेंटर कहाँ पर है, तो पहले ये जानो कि ये जो कंपनी है कहाँ की है, जर्मनी की है, और इसका जो सेंटर है वो कहाँ पर है, बॉन के अंदर है, ठीक है। इतनी चीज़ हो गई। अब सेकेंडली मैंने आपको बताया पाकिस्तान की रैंकिंग कितनी है, 88 है। अफगानिस्तान की रैंकिंग देखोगे 99 हो गया, नेपाल 73 पे आ गया, फाइन। ये सब चीज़ें समझ में आ गई। हमारे एग्जाम में जितना पूछा जाएगा उतना मार्क करके चले आइएगा। और हाँ, एक चीज़ और, इंडिया को इस बार रखा गया है बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल कंडीशन वाली कैटेगरी के अंदर, क्योंकि आप देख सकते हैं इंडिया की जो रैंकिंग है वो एशिया के अंदर भी बहुत पीछे चलती चली जा रही है, ठीक है। अब देखो इंडिया के अंदर बहुत सारे इनिशिएटिव लिए जाते हैं। ईट राइट इंडिया मूवमेंट सबको पता है ना, ईट राइट इंडिया मूवमेंट की बात करें तो हमारे देश में इसको चलाया जा रहा है किसके द्वारा, वो आप देख सकते हैं। बट द पॉइंट इज यार, हमारे देश के अंदर चीज़ें तो बहुत सारी हैं बट उनका प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन नहीं हो रहा है। पूरा पूरा सितंबर मंथ जो है वो हम पोषण अभियान या फिर पोषण माह के रूप में मना रहे हैं। 2018 से इसको मनाते चले आ रहे हैं, लेकिन फिर भी हमारे यहाँ की जो सिचुएशन है वो यहाँ पे बदलने का नाम नहीं ले रही है। तो दिस इज अ थिंग जो आप यहाँ देख सकते हो। वेल, पूरा का पूरा यहाँ पे एक आपको स्लाइड देखने को मिल रही है। जितने भी इंपॉर्टेंट इंडेक्सेस हैं वो सारे के सारे मैंने आपको यहाँ पे बता दिए।
अजय रैंकिंग कैसे होता है? देखो इसमें चार चीजें आती हैं। पहला होता है अंडर न्यूट्रिशन, यानी कि कौन सा बच्चा ऐसा है जिसको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा है। दूसरा होता है आपका स्टंटिंग, मतलब वो खाना तो खा रहा है लेकिन उसकी प्रॉपर ग्रोथ नहीं हो रही है। तीसरा अगर आप देखोगे तो क्या हो जाएगा, वेस्टिंग। वेस्टिंग का मतलब क्या है, उसकी एज जो है वो पाँच साल से कम है लेकिन उसका जो वेट है वो उतना नहीं है जितना उसका होना चाहिए। चौथा होता है मोर्टेलिटी। इन चार चीज़ों के ऊपर इस इंडेक्स को कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। चलो देखना भैया, दिस इज इंपॉर्टेंट वन, ये कौन सी है, इंपॉर्टेंट है। अगला देखो यहाँ से this one, this is also important one. और एक और देख लो ये वाली इंडिया इनोवेशन इंडेक्स, और एसडीजी वाला तो पूछ ही चुके हैं तो ये दोबारा से रिपीट नहीं करेंगे। तो ये तीन ऐसे इंडेक्सेस हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। अगले सवाल पे आओ, क्वेश्चन का आंसर करो, बताओ आंसर करिए। अरुण सेंगल बिल्कुल सही है, इसका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। आ, भीम एक बार से जाके टेलीग्राम पे चेक करो, और उसके अलावा अगर टेलीग्राम पे भी ना मिले तो जरा अनअकैडमी पे जाके चेक करना। जनवरी 2020 से लेके सितंबर 2020 तक का Current Affairs पढ़ा दिया, पीडीएफ भी वहीं मिल जाएगी, ठीक है। वहां जाके एक बार देख लो, क्योंकि बार बार पीडीएफ थोड़ी ना प्रोवाइड करा सकते ना, एक बार दो बार तो पीडीएफ प्रोवाइड कराई दिया, एक बार से देख लो। चलो अगला सवाल बताइए, यूपी की सरकार के द्वारा अभी हाल ही में महिलाओं की सुरक्षा के लिए, विमेंस की सिक्योरिटी के लिए एक मिशन लॉन्च किया गया है, तो आप क्या मुझे बताएंगे कि उस मिशन का नाम क्या है? मैं बताऊं या तुम लोग बताओगे? बताओ, आंसर करो। आंसर क्या हो जाएगा? मिशन शक्ति। देखो मिशन शक्ति बताना मेरा यहाँ पे कोई आपको लॉजिक नहीं था, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि नवरात्रि के समय पर इस मिशन को लॉन्च किया जा रहा है ताकि क्या हो, यहाँ पर इंडिया के अंदर ये जो यूपी स्टेट है, आप जानते हैं सबसे ज़्यादा जो क्राइम होता है वो आपको यूपी के अंदर ही मिलता है। हर दिन आपको रेप केसेस देखने को मिलते हैं, लेकिन फिर भी हम अपने यहाँ पर एक नया ऑपरेशन ज़रूर शुरू करते हैं जिसके अंदर रेप केसेस को हम रोकने का काम तो कर ही लेंगे, ऐसा मानना है, ठीक है। अब देखो हुआ क्या, ये जो यहाँ पे पूरा का पूरा एक मिशन स्टार्ट हो रहा है, इसके अंदर क्या होगा, प्रॉपर तरीके से जो आपकी कंप्लेन है उसको यहाँ पे लिखा जाएगा और इसको क्या किया जाएगा, ये अगले अगले छः महीने तक इस कैंपेन को चलाया जाएगा और अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो उसको ऑन द टाइम क्या किया जाएगा, इसको सॉल्व किया जाएगा। चलो ठीक है, समझ में आ गई बात। दूसरा देखो, women complaint will be attended by the female police, यानी कि अगर किसी भी महिला की कोई समस्या होती है, अगर उसे कोई भी प्रॉब्लम होती है तो वहाँ पे फीमेल जो पुलिस कांस्टेबल है वो उसको देखेगी और उसको रिजॉल्व करेगी, ठीक है। अगला देखिएगा, मिशन शक्ति के अंदर फोकस किया जा रहा है अवेयरनेस कैंपेन्स के ऊपर और विमेन सेफ्टी के ऊपर और डिग्निटी। अरे भैया कैसे कैसे शब्द लिख दिए, बड़े भारी शब्द हैं, क्योंकि देखो होता नहीं है, पता है, लिख तो देते हैं लेकिन होता नहीं है। अगला देखिएगा जरा यहाँ पर, ये जो कैंपेन है इसको लॉन्च तो किया गया और इसके साथ में अगर आप देखेंगे तो गवर्नमेंट के द्वारा हंड्रेड पिंक स्कूटीज और ten four wheeler police vehicles भी दिए गए हैं ताकि ये काम करना शुरू कर देंगे, ताकि यूपी को बनाया जा सके क्या? सुरक्षित। क्या बनाया जा सके? सुरक्षित। और ये जो कैंपेन लॉन्च हुआ है ये कहाँ पे लॉन्च हुआ है? तो ये लखनऊ के अंदर लॉन्च किया गया है, सेफ सिटी प्रोजेक्ट। क्या नाम है? Safe city project. अब लखनऊ आया है तो नदी भी जान लो, गोमती नदी। कौन सी? गोमती नदी के किनारे आपको इसकी लोकेशन मिलेगी। अब जरा सुनिएगा, यूपी एरिया के हिसाब से देखोगे तो चौथे नंबर पे है, पॉपुलेशन के हिसाब से देखोगे तो नंबर वन पे आपको मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे आपको ऐसे स्टेट मिल रहे हैं जिसके साथ में इसका बॉर्डर जो है वो शेयर होता है। सबसे ज्यादा राज्यों के साथ में जिसकी सीमा लगती है वो स्टेट कौन सा है? यूपी। मेरा सवाल आपसे, टोटल कितने ऐसे स्टेट हैं जिनके साथ में यूपी का बॉर्डर शेयर होता है? टोटल, जिमी करेक्ट, बिल्कुल सही है। आ, किसमें किसमें टॉप पे? बेलारूस है। ओके, उस इंडेक्स में बेलारूस टॉप पे। अरे यार वो पूछा नहीं जाएगा ना क्योंकि इंडिया की रैंकिंग पूछी जाएगी, बट कोई बात नहीं, बेलारूस टॉप पे और लास्ट में आपका चाड है, ठीक है। बताओ कितने टोटल यहाँ पे ऐसे स्टेट हैं जिसके साथ में इसकी बाउंड्री जो है वो शेयर होती है। देखिएगा इसको बनाया कब गया है? ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी, और इसको पहले यूनाइटेड प्रोविंसेस के नाम से जाना जाता था, ठीक है ना। यूपी को पहले यूनाइटेड प्रोविंसेस के नाम से। टोटल जिले कितने हो जाएंगे? सेवेंटी फाइव। कैपिटल क्या है? लखनऊ, गोमती नदी के किनारे पर है। इसके अलावा लोकसभा सीट हो, राज्यसभा सीट हो या फिर विधानसभा सीट हो, तीनों कैटेगरी के अंदर आपको यूपी जो है वो नंबर वन पे देखने को मिलेगा। सीएम कौन है? योगी दादाजी हैं। और यहाँ की गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल हैं। आनंदीबेन पटेल के पास में अभी प्रेजेंट टाइम में एमपी वाला राज्य भी है। आप जरा सुनिएगा एमपी वाले राज्य से वापस आके, थोड़ा इंपॉर्टेंट, अभी कहेंगे मैम फिर से ये शब्द आ गया। देखिए यूपी के अंदर बोला गया है कि जो पुलिस सर्विसेज के अंदर जो रिक्रूटमेंट होते हैं, है ना, जो रिक्रूटमेंट होता है उसमें ट्वेंटी परसेंट जो सीट्स हैं वो रिजर्व कर दी गई हैं किसके लिए? महिलाओं के लिए। काफ़ी अच्छा ये इनिशिएटिव है अगर देखा जाए, बट चलो ठीक है, रिजर्वेशन हुआ है तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। अगला, बाल श्रमिक विद्यालय यहीं पे लॉन्च किया गया। आयुष कवच, मनरेगा के अंदर सबसे ज्यादा जो जॉब प्रोवाइड करी गई है वो भी यूपी के अंदर। यूपी के अंदर आठ सौ किलोमीटर का हर्बल प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया जिसके अंदर सड़कों के किनारे किनारे क्या है, हर्बल पेड़ लगाए जाएंगे, जैसे कि तुलसी हो गया, नीम हो गया, ये सब। ऑपरेशन दुराचारी, अब इसके साथ में फिल्म सिटी यूपी के अंदर। इसके अलावा टेक्सटाइल पार्क कहाँ पर? बरेली के अंदर, ये तो हो गया। इसके अलावा वल्चर्स के लिए कंजर्वेशन सेंटर यूपी हो जाएगा। इसके अलावा भैया मथुरा भी चलना पड़ेगा, मथुरा के पेड़े नहीं खाओगे, ऐसे ही छोड़ दोगे या खाने पीने की चीज़ों में थोड़ा ध्यान दिया करो, ठीक है। मथुरा की बात करेंगे तो मथुरा के पेड़े के बारे में बात नहीं करनी थी, हमें बात करनी थी एलिफेंट्स के बारे में। एलिफेंट्स के लिए एक हॉस्पिटल यहाँ पे बना हुआ है और साथ में इनके लिए म्यूजियम भी यहाँ पे बना हुआ है। बट एलिफेंट्स के लिए अगर रिहेबिलिटेशन सेंटर आपसे पूछा जाएगा तो सबसे पहला तो केरला के अंदर है और दूसरा वाला भी कहाँ पे खुला? उड़ीसा के अंदर। तो इतनी चीजें याद रखिएगा, ठीक है।
अगला सवाल, एक तो वैसे भी खाने को नहीं है, अब उसके ऊपर से कह रहे हैं कि जो भी चीज़ें तुम लोग खाते हो, जो भी चीज़ें आप लोग फास्ट फूड खाते हैं, बर्गर पिज़्ज़ा ये सब चीज़ें जो आप खाते हो वो भी खाना कर दो बंद। अच्छा बात है भाई, अच्छी बात है, क्या इसमें बुराई क्या है बताओ? जितना ये सब चीज़ें खाओगे उससे फैटी तो आएगा ना, और फैटी होते चले जाओगे तो फैटी होते चले जाओगे तो अच्छे भी नहीं लगोगे ना। सवाल में पूछा जा रहा है, इंडिया ने अपना एक नया टारगेट सेट किया है जिसमें कहा है कि जितनी भी ऐसी चीज़ें हैं जिसके अंदर बहुत ज़्यादा फैट होता है उन सारी चीज़ों को धीरे धीरे करके कम किया जाएगा और लोगों को थोड़ा सा कम खाना होगा ताकि इंडिया जो है वो फैट फ्री बन सके। इसका टारगेट कितना है? 2022 इज द टारगेट, ठीक है गाइज। सेशन को एक बार से लाइक और शेयर कर दो, और अगर लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ एक बार से लाइक ज़रूर कर देना, और चैनल पे अगर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर मार लेना है। और एक चीज़ और, दोपहर में दो बजे इंपॉर्टेंट क्लास है, किसकी? जून के Current Affairs की 2019 वाले। रेलवे वाले बच्चे, एसएससी वाले बच्चे, बैंक वाले बच्चे, बाद में मेरे को मत बोलना कि मैम क्लास छूट गया, इसलिए अभी से बता दिया है दोपहर में दो बजे अनअकैडमी पे क्लास रहेगा, ठीक है। सुनिएगा, हर्षवर्धन जी ये कौन है? हमारे हेल्थ मिनिस्टर हैं और इनके द्वारा अभी हाल ही में टारगेट डिसाइड किया गया, ठीक है। ये टारगेट किसके साथ में मिलकर डिसाइड किया गया है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डब्ल्यू एच ओ के साथ में मिलकर डिसाइड किया गया है। अरे यार अब देखो स्कीम आई है तो पढ़नी पड़ेगी ना। देखिए डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जिनेवा के अंदर है, और इसके हेड कौन हो जाएंगे? टेड्रोस अंकल इसके हेड हो जाएंगे। 2021 ये वो टाइम है जब यूएसए ने कह दिया है कि हम इसमें से पूरी तरीके से क्या हो जाएंगे, बाहर हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? बाहर हो जाएंगे। ये पॉइंट याद रखिएगा। अच्छा अब देखो कितने लोगों का मुंह मुंह में पानी आ गया है इस चीज़ को देख के। पहले बता दो कितने ऐसे हैं जिनका दिल गार्डन गार्डन हो गया है इन सब चीज़ों को देख के। मतलब फ्रेंच फ्राइज हैं सामने, बर्गर्स हैं, चिप्स हैं, मतलब आहा सुबह सुबह अगर ऐसी चीज़ें मिल जाए ना तो मज़ा ही आ जाए ना। इन सब चीज़ों के ऊपर ना ऐसे वाला होने वाला है, ठीक है, ऐसे हो जाएगा बिल्कुल। अभी देखा होगा आपने, सुना होगा, मैंने आपको पढ़ाया था कि जितने भी स्कूल वाले एरियाज हैं उतने स्कूल वाले एरियाज में कुछ किलोमीटर्स डिसाइड कर दिए गए हैं कि उतने एरिया में फास्ट फूड की कोई भी दुकान ना लगेगी। और यहीं पर ये जो कट्टम जीरो हम खेल रहे हैं ना, कुछ ऐसी वाली सिचुएशन आपके साथ में होने वाली है। तो जितने यहाँ पे फास्ट फूड लवर्स हैं, थोड़ा सा यहाँ पे घर के खाने के ऊपर अब ध्यान देना शुरू कर दीजिए। वेल, काफ़ी सारे बच्चे ऐसे थे, मैम एक बार से टारगेट की लिस्ट दे दीजिए। बेटा आज ये आखिरी बार टारगेट की लिस्ट है, पीडीएफ मिल जाएगी कहाँ पर? अनअकैड वो अनअकैडमी कह रहे हैं, टेलीग्राम पे मेरे मिल जाएगी, वहां से डाउनलोड मार लिया करो यार। देखिए टीबी के लिए यहाँ पर जो टारगेट है दैट इज 2025। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो हर गल घर घर जल वाला जो है ना ये टारगेट पूछ सकते हैं 2024 के लिए। इसके अलावा जीरो रोड एक्सीडेंट के अचीवमेंट के लिए कितना है, 2030 है इसका टारगेट। तो ये टारगेट्स आपको मालूम होने चाहिए। अगला सवाल बताइए, न्यूजीलैंड तो मतलब चर्चाएं छोड़ेगा ही नहीं, इतना ज़्यादा चर्चाओं में रह रहा है। अच्छा, नवरात्रि तो नहीं खा पा रहे हैं, अच्छी बात है, नवरात्रि होते ही इसलिए है ताकि थोड़ा देखो एक साइंटिफिक रीज़न है, पता है नवरात्रि अगर आप कभी भी देखोगे तो वो हमेशा ऐसे ही टाइम पे आता है जब ठंडा और गर्म वाला जो मौसम होना शुरू हो जाता है, जब भी सीज़न चेंज होता है ना उसी टाइम पे नवरात्रि क्यों होता है। तो इसका अगर आप एक साइंटिफिक रीज़न देखो ना तो क्या है, जब सीज़न चेंज हो रहा है तो इंसान को थोड़ा सा अपना जो खान खाना है ना उसके ऊपर थोड़ा कंट्रोल करना चाहिए। इसके लिए नवरात्रि स्पेशल जो थाली होती है, अब उसमें भी अगर भर भर के खाओगे तो फिर कुछ नहीं हो सकता, तो तो कुछ हो ही नहीं सकता। बताइए दोबारा से यहाँ पे न्यूजीलैंड के अंदर पीएम के रूप में किसका अपॉइंटमेंट किया गया है, फटाक से कमेंट सेक्शन में आंसर बताओ। पहले हम आपको बता दें कि वो जो पर्सनालिटी है उनको दोबारा से नियुक्त किया गया। सेकेंडली, कौन सी पार्टी से वो बिलोंग करती हैं, तो लेबर पार्टी से बिलोंग करती हैं। यहाँ पे चुनाव को जीतने के लिए कितनी सीटें चाहिए होती हैं, 61 सीटें चाहिए होती हैं। टोटल सीटें कितनी हैं, 120 होती हैं। कितने साल पे यहाँ पे चुनाव होता है, तो हर तीन साल पे यहाँ पे चुनाव होता है। और इन्होंने यहाँ पर कितनी सीटें जीती हैं, 64 जीती। खैर ये एग्जाम में नहीं आएगा, एग्जाम में ये वाला पॉइंट पूछ सकते हैं। आंसर क्या बनेगा यहाँ पे, बिल्कुल करेक्ट। कितने स्वीट हो गए हो तुम लोग यहाँ पर, है ना। चलिए तो इसका आंसर ये हो गया, बहुत अच्छी बात है। अब ये वाला नाम याद आ रहा है, ये वाला नाम याद आ रहा है, जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख के बता दो कि ये जो नाम है ये अभी हाल ही में हम लोगों ने चर्चा में क्यों देखा था, क्या रीजन था, ये कौन है, फटाक से कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ। अब सुनिएगा, इनको दोबारा से यहाँ के पीएम के रूप में नियुक्त किया गया है। आपको याद आ रहा होगा कि जब न्यूजीलैंड को बोला गया था कि न्यूजीलैंड जो है वो कोविड फ्री हो गया, तो यही वो पर्सनालिटी थी जिन्होंने डांस किया था और इनका डांस वायरल हो गया था और उसके एक हफ्ते बाद ही कोविड के केसेस यहाँ आना शुरू हो गए थे। तो खैर ये तो सब बातें मजाक की हैं, फिलहाल याद रखिएगा कि लेबर पार्टी से बिलोंग करती हैं। कौन सी पार्टी को हराया है ये एग्जाम में नहीं आएगा। बट अगला पॉइंट, अगर आपसे पूछा जाता है न्यूजीलैंड के बारे में तो आपको याद आ रहा होगा कौन है भैया, बताया ना अभी तक, किर्गिस्तान। बहुत बढ़िया, अभी इन्होंने इस्तीफा दिया, बिल्कुल करेक्ट। सुनिएगा, न्यूजीलैंड की अगर आप बात करोगे तो आपको याद रखना है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के अंदर जो यहाँ पर कंट्री नंबर वन पे है वो न्यूजीलैंड है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो ओपन बजट इंडेक्स के अंदर भी जो कंट्री नंबर वन पे है वो कौन सी है, न्यूजीलैंड है। अभी हाल ही में पासपोर्ट को लेकर एक इंडेक्स जारी किया गया था, हेलीज पासपोर्ट की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है, पासपोर्ट के ऊपर एक इंडेक्स जारी हुआ था, उसके अंदर भी जो न्यूजीलैंड था वो आपको नंबर वन पे देखने को मिला। इतनी चीजें ध्यान रखिएगा। न्यूजीलैंड जो है ये दो हिस्सों में बटा हुआ है, ठीक है ना, दो हिस्सों में ये बटा हुआ है। ऊपर वाला हिस्सा हो जाएगा आपका नॉर्थ न्यूजीलैंड, इधर वाला हो जाएगा साउथ। इनके बीच में अगर आप देखोगे तो आपको कुक स्ट्रेट देखने को मिलती है। और इसके अलावा ऑकलैंड नाम की जो जगह है, कौन सी वाली, ऑकलैंड नाम की जो जगह है ये सबसे ज़्यादा आबादी वाला क्षेत्र है, यानी कि सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन आपको यहीं पर देखने को मिलती है। ठीक है, दूसरा पॉइंट यहाँ पे क्या है, ये तस्मान सी और पैसिफिक ओशन के बीच में आपको इसकी लोकेशन मिलेगी और यहीं पर आपको जीलैंडिया भी देखने को मिलता है, जिसको माना जा रहा है कि ये हमारे पूरे वर्ल्ड का कौन से आठवें नंबर का महाद्वीप हो सकता है। तो इतनी लोकेशन आपको याद होनी चाहिए, एग्जाम में कैसा भी सवाल आए आंसर आपके पास में होगा। ठीक है, चलो एक और लिखा हुआ था अनुज, बिल्कुल करेक्ट, बहुत बढ़िया selection Sudhir, Manish, Ashish, Neelam, Suchitra correct, Lalit right. अब जरा सुनना, यहाँ पे सुनिएगा, एक नाम लिखा हुआ था माइकल ईरानी, ये कौन है? इनको अभी हाल ही में इंटरनेशनल लेवल पर वेट लिफ्टिंग फेडरेशन जो है, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, बुडापेस्ट यानी कि हंगरी की कैपिटल राजधानी के अंदर, वहाँ के इंटरिम अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। एक नंबर पे ये सवाल आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, तीसरा नाम लिखा हुआ था आवा मोटो का। अब ये आवा मोटो कौन है, सुनिएगा, फिनलैंड के अंदर एक दिन की, फिनलैंड के अंदर सिर्फ एक दिन के लिए इनको क्या बनाया गया था, पीएम बनाया गया था। आप कहेंगे मैम ये तो नायक वाली मूवी हो गई, यहाँ पे मूवी चल रही थी क्या? भैया सुनिएगा, फिनलैंड एक ऐसी कंट्री है, आपने देखा हुआ है, ये आपको यूरोप के एरिया में मिलेगी। यूरोप पे सबसे टॉप पे फिनलैंड आता है, बिल्कुल ऊपर की साइड में। और यहाँ की जो पीएम है वो कौन है, सना मरीन है, ये भी हम लोग जानते हैं। अब देखो यहाँ पे एक दिन के लिए इनको पीएम के रूप में अपॉइंट किया गया था ताकि ये अवेयरनेस फैला सकें किस चीज़ के लिए, जेंडर इक्वालिटी के लिए। तो अगर आपसे सवाल पूछा जाएगा तो मे बी आपसे एक क्वेश्चन पूछ लिया जाए, ठीक है ना, करेक्ट, समझ गए यहाँ तक? <coughs> आ, कौन सा अमिताभ पेपर, कौन से पेपर की बात कर रहे हो? चलो वो हम बताएंगे, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे, पहले ये पढ़ लो। अगला क्वेश्चन बताओ भैया, ब्रह्मोस मिसाइल के ऊपर सवाल आया है, आपको बताना है कि जो ब्रह्मोस मिसाइल है ये इंडिया ने कौन सी कंट्री के साथ में मिलकर डेवलप करी है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, रशिया बनेगा। देखो ब्रह्मोस से क्या हो जाएगा, ये हो गया आपका ब्रह्मपुत्र, एमओएस से क्या हो जाएगा, मॉस्कोवा हो जाएगा। क्लास के आखिरी में आज सितंबर का Current Affairs लगा हुआ है 2019 का, तो ध्यान से जल्दी जल्दी ये खत्म करेंगे फिर वो पढ़ेंगे, क्योंकि वो भी तो जरूरी है ना। सुनिएगा, इसराइल के साथ में आपको स्पाइक मिसाइल मिलेगी और अभी आपने देखा था कि जापान ने सी गार्जियन नाम का जो अपना ड्रोन है उसको यहाँ पे टेस्ट किया था। फ्रांस के साथ में आप देखेंगे तो राफेल हो जाएगा आपका, मेटियोर हो जाएगा और हैमर हो जाएगा। यूएसए के साथ में बोइंग नाम की जो कंपनी है उसने स्पेशल वाला एक अभी एयरक्राफ्ट भेजा हुआ है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो अपाचे हो या फिर चिनोक हो, ये जो हेलीकॉप्टर्स हैं ये भी कहाँ से मिले हुए हैं, यूएसए से मिले हैं। सुनिएगा, आजकल इंडिया इतने सारे टेस्ट कर रही है, अब उसमें से एक टेस्ट यहाँ पे फिर से किसका हुआ है, ब्रह्मोस का किया गया और ये सीधे जाके अपने टारगेट पे अरेबियन सी में जाके इसने टारगेट किया। बहुत अच्छी बात है। हमारे एग्जाम में क्या आएगा वो हम जरा जान लेते हैं। सबसे पहली चीज, ये जो आपकी आ, मिसाइल है, है ना, ये क्या है? सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, पहला पॉइंट। कैसी है ये? सुपरसोनिक है, दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट यहाँ से आपको क्या याद रखना है वो हम आपको बताते हैं, सुनिएगा। इसको अभी जब टेस्ट फायर किया गया तो आईएनएस चेन्नई की सहायता से इसको टेस्ट फायर किया गया। सेकेंड पॉइंट ध्यान रखिएगा, ये टेस्ट किसने किया है? डीआरडीओ के द्वारा। डीआरडीओ का हेडक्वार्टर कहाँ हो जाएगा? नई दिल्ली के अंदर, और इसके हेड कौन हो जाएंगे? सतीश रेड्डी जी इसके हेड रहेंगे। अगला पॉइंट आपको याद रखना है, ये क्या है? सुपरसोनिक है। क्या है? सुपरसोनिक। तो इसका मतलब है कि इसकी जो स्पीड होगी वो क्या हो जाएगी? दो से तीन मैक के बीच में रहेगी, यानी कि साउंड की स्पीड से ज्यादा है। अगला सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि ये कैसी मिसाइल है, तो ये क्रूज मिसाइल है। क्यों? क्योंकि ये डायरेक्टली टारगेट पे जाके स्ट्राइक करती है। लेकिन अगर हम आपसे बोलें कि ये बैलिस्टिक मिसाइल्स क्या होती हैं, तो बैलिस्टिक मिसाइल जो है ना, ये इस तरीके से पैराबोला स्ट्रक्चर बनाती है। फॉर एग्जाम्पल पृथ्वी हो गई, कौन सी? पृथ्वी हो गई, अग्नि हो गई, धनुष हो गई, ये सब क्या है? ये सब बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं, ठीक है। अगर इसकी रेंज पूछी जाएगी तो वैसे तो अगर आप देखोगे तो आपको ये मिलेगी, लेकिन इसको अभी इंक्रीज किया जा रहा है कहाँ तक के लिए? 450 के लिए। ये एक ऐसी मिसाइल है जो एयर में भी लॉन्च करी जा सकती है, लैंड से भी लॉन्च करी जा सकती है, और साथ में ये भी ध्यान रखिएगा कि ये किसी भी सबमरीन से भी लॉन्च करी जा सकती है, और इसको रखा जाता है फायर एंड फॉरगेट की कैटेगरी के अंदर। इतने पॉइंट्स रटे होने चाहिए, क्या रटे होने चाहिए, चाहे कैसा भी क्वेश्चन आएगा आपका सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। अगला देखो, पृथ्वी टू को भी टेस्ट फायर किया गया, मतलब 18 अक्टूबर को इन्होंने इतने सारे यहाँ पे टेस्ट कर डाले कि अब क्या ही कहा जाए। देखिएगा ये कहाँ पे, ओडिशा बालासोर वाली जो जगह है वहीं से इसको टेस्ट किया गया। भैया सेशन को आज क्या लाइक वाइक नहीं कर रहे हो, कितने एग्जाम्स हैं यार, आज एग्जाम तो एक ही लगा हुआ है, ज़्यादा तो एग्जाम भी नहीं है। अब सुनना, पहली चीज़ सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, इसकी रेंज भी आपको पता है, नज़र आ रहा है, लेकिन ये ध्यान रखिएगा ये भारत के द्वारा खुद से बनाई गई न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है। भारत के द्वारा खुद से बनाई गई न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है, सरफेस टू सरफेस चलती है, लेंथ आपको बता दी है। अब न्यूक्लियर कैपेबल है तो भैया कितना न्यूक्लियर कैपेसिटी है इसकी, तो 500 से लेके 1000 केजीज तक की जो न्यूक्लियर चीजें हैं वो ये क्या कर सकता है, कैरी कर सकता है। This is the important point. और इसको हमारी सेना को कब दिया गया था, 2003 में दिया गया था। बात समझ गए यहाँ तक? कूल, हाँ वाह वाह, कुछ भी कुछ भी है ना। चलो, सीआरपीएफ ने अभी हाल ही में आईआईटी दिल्ली के साथ में टाई अप किया है और इसमें डीआरडीओ ने भी साइन किया। अब है क्या, सुनिएगा। देखो आईआईटी दिल्ली जो है ये जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं ना, इनकी टेक्नोलॉजीज को अब यूज़ किया जाएगा कहाँ पर, हमारे डिफेंस मिनिस्ट्री के अंदर इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल किया जाएगा। चलो ठीक है, हमारे एग्जाम में क्या आएगा हम वो बात कर लेते हैं। सीआरपीएफ, यहाँ पर आपसे पूछा जा सकता है कि इसके हेड कौन है, तो इसके हेड कौन हो जाएंगे, एपी महेश्वरी जी रहेंगे। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे मिलेगा, नई दिल्ली के अंदर। इसके अलावा आपको एक चीज़ और बता दें जो आपके काम का है, वो है एनएसजी, ठीक है। क्या है एनएसजी, जिसको हम क्या कहते हैं, ब्लैक कैट कमांडोज कहते हैं। सबने सुना होगा ब्लैक कैट कमांडोज, ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि ये ना सुनाओ।
इसको बनाया गया था 1984 में। 1984 में कब? जब ऑपरेशन ब्लू स्टार हुआ था उस टाइम पे यहाँ पर इसका गठन किया गया था। और ये ध्यान रखिएगा कि इसके जो हेड हैं वो कौन है? सुरजीत सिंह जी हैं। कौन है? सुरजीत सिंह जी इसके हेड हैं, ठीक है। अभी क्या हुआ था, 15 अक्टूबर को इन्होंने अपना स्थापना दिवस मनाया। किसने? एनएसजी ने। तो हो सकता है आपसे सवाल जो है वो पूछा जा सकता है, ठीक है। देखो भैया, एक भाई साहब पूछ रहे हैं एडिटोरियल क्या होता है, तो भैया जरा आंसर करके बता दो एडिटोरियल क्या होता है। <coughs> मतलब यार कभी कभी तो ऐसा लगता है कि मैं हूँ क्यों, why I am surviving and why I am existing, कैसी बातें करते हो यहाँ पर। चलो यार देखो, टाइम पास करने मत आया करो मेरी क्लास में, है ना, क्योंकि मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है टाइम पास करने में। अगर पढ़ना है तो आओ, नहीं पढ़ना है तो मत आओ भाई, ठीक है ना। चलो पढ़ो यहाँ पर। अगला सवाल क्या पूछा जा रहा है आपसे, बुलधाना पैटर्न ये क्या है? देखो अभी हाल ही में क्या हुआ है, वाटर कंजर्वेशन के ऊपर हमारी जो कंट्री है वो बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है। तो महाराष्ट्र के अंदर, इसका आंसर क्या है, महाराष्ट्र के अंदर आपको एक जगह देखने को मिलती है, वो यही जगह है। यहाँ पर पानी को किस तरीके से बचाया जा सकता है उसको लेकर यहाँ पर पूरी रिसर्च करेगी, ठीक है। तो यहाँ पे एक पैटर्न फॉलो किया जाता है, कौन सा, क्या नाम है इसका, बुलधाना पैटर्न। अब ये जो पैटर्न है इसको अभी हाल ही में नीति आयोग ने एक स्टेटस दे दिया है। बस हंस लिए ना, अब चलो सुन लो। नीति आयोग ने बोला है कि ये जो पैटर्न है इसको हम ऑल ओवर इंडिया यूज़ कर सकते हैं, किस चीज़ के बचाव के लिए, पानी को कंजर्व करने के लिए। इसमें क्या होता है, इसमें ये चीज़ होती है कि जो सॉइल होती है ना, जो मिट्टी होती है, इसको कहाँ से निकाल के यूज़ किया जाता है, जितनी भी वाटर बॉडीज़ हैं या सपोज करो जो नाले वगैरह हैं, जो नदियाँ वगैरह, वहाँ से इसको निकाल के यूज़ किया जाता है। चलो ठीक है, अब हमें और क्या याद करना है भैया, महाराष्ट्र आए हैं तो थोड़ा तो पढ़ के जाएंगे ना। महाराष्ट्र में आपको बता दें हम, माय फैमिली माय रिस्पॉन्सिबिलिटी, पहला पॉइंट, ठीक है। दूसरा, तेजस ठाकरे ने अभी हाल ही में यहाँ पर एक फिश की नई स्पीशी पाई है, कहाँ पर, ये हो जाएगा आपका सह्याद्री। कहाँ पर, सह्याद्री के अंदर। सह्याद्री क्या है, दिस इज वेस्टर्न घाट। यहीं पे अगर आपको याद आ रहा होगा ऑपरेशन प्लेटिना यहीं पर चलाया गया था। और इसके अलावा मुंबई वो जगह है जहाँ पे जो ट्रैफिक सिग्नल्स होते हैं वहाँ पर क्या होगा, महिलाओं की जो पिक्चर्स हैं उनका यूज़ किया जाएगा ट्रैफिक सिग्नल्स की, जो पूरी पूरी वहाँ पे अवेयरनेस प्रोग्राम्स वगैरह होते हैं उसमें भी यूज़ होगा और ट्रैफिक सिग्नल्स में भी यूज़ होगा। पूरा का पूरा एडिटोरियल क्या होता है वो बता डाला है, बहुत बढ़िया। चलो अगला सवाल देखो यहाँ पे, international day for eradication of poverty, यानी कि गरीबी को पूरी तरीके से ख़त्म करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक दिन मनाया जाता है। आपको बताना है कि ये जो दिन है ये कब सेलिब्रेट होता है। तो भाई इसका आंसर देखो ईजी वन है, क्या हो जाएगा यहाँ पर, ये हर बार मैं ही क्यों बताऊँ, चलो अच्छा हम ही बता देते हैं, this is seventeen of October. याद क्या करना है, देखो ये तो चलो फिर भी ठीक है, याद हो जाएगा मान लेते हैं, लेकिन ज़रा ये ध्यान रखिएगा कि गरीबी को पूरी तरीके से ख़त्म करने के लिए एसडीजी के अंदर भी आपको टारगेट्स देखने को मिलते हैं। मैंने आपको बताया था कि अगर किसी व्यक्ति के पास में पैसा आ जाएगा तो वो सबसे पहले क्या करेगा, अपनी गरीबी को भी हटाएगा, उसके बाद वो खाना भी खाएगा और उसके बाद वो क्या करेगा, हेल्थ के ऊपर भी खर्चा करेगा। तो एसडीजी के अंदर भी आपको टारगेट देखने को मिलता है जिसमें क्या है, पॉवर्टी को खत्म करना है। फाइन, ओके, इंडिया के अंदर देखो, यहाँ से सवाल पूछा गया था यूपीपीएससी के अंदर, रंगराजन जो कमेटी बनाई गई इंडिया के अंदर, ये एक ऐसी कमेटी है जो ये बताती है कि इंडिया में कौन कितनी कैलोरीज लेता है। अगर ग्रामीण क्षेत्रों में कोई व्यक्ति रहता है तो वो कितनी कैलोरी लेगा और अगर शहरों में कोई व्यक्ति रहता है तो वो कितनी कैलोरीज लेता है। उसके बेसिस पे बताया जाता है कि वो व्यक्ति जो है वो गरीबी रेखा के नीचे आता है कि नहीं आता है। हमें सिर्फ ये याद रखना है कि कमेटी का नाम क्या है, कब बनाई गई थी और ये किसके बेसिस पे काम करती है। तो ये तीन चीज़ें मैंने आपको बता दी, ठीक है। जिनपिंग करेक्ट। अगला सवाल बताइएगा, टॉप आर्टिस्ट का आपको नाम बताना है जिनको अभी हाल ही में बिल बोर्ड 2020 के अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इसका आंसर यहाँ पे क्या बनेगा, पहले तो एक बार से शक्ल देख लो, आप देख सकते हैं यहाँ पे टॉप आर्टिस्ट कौन है, यहाँ पे पोस्ट मैलोन। क्या नाम है? Post Malone. वन लाइनर में ये सवाल बनेगा, इससे ज्यादा यहाँ से कुछ भी नहीं आने वाला, ठीक है। अगला आपके लिए वन लाइनर सवाल, अभी हाल ही में हिरियादा गोपाल राव इनकी डेथ हुई है, आपको बताना है कि जो इनका नाम है वो किस चीज़ से जुड़ा हुआ है। तो इसका आंसर क्या बनेगा यहाँ पर, ये वाला डांस फॉर्म। ये वाला डांस फॉर्म कहाँ का डांस फॉर्म है, तो ये कर्नाटका का मार्शल आर्ट डांस फॉर्म है। छऊ डांस कहाँ पे होता है, तो झारखंड, वेस्ट बंगाल, ये वो स्टेट्स हैं जहाँ पे छऊ डांस होता है। मोहिनी अट्टम पूछा जाएगा तो ये तमिल में भी होता है और केरला में भी परफॉर्म किया जाता है। कथक डांस फॉर्म जो है वो उत्तराखंड हो जाएगा और कथक कली पूछा जाएगा तो ये केरला हो जाएगा। मणिपुरी इज फॉर मणिपुर, ठीक है। चलो देखना जरा, सुनना यहाँ पर, अभी हाल ही में इनकी डेथ हुई है तो सिंपली आपको याद रखना है कि कौन से वाले डांस फॉर्म से इनका जो नाम है वो रिलेटेड था। यहाँ पे आप देख सकते हो कौन से स्टेट का है, कर्नाटका से जुड़ा हुआ है, ये मैंने आपको बता दिया। इसमें कौन से इंस्ट्रूमेंट यूज होते हैं ये नहीं आता है, ठीक है, ये एग्जाम में नहीं आता। अगला सवाल, उमर गुल। अब देखो कल का मैच देखे थे, कल सुपर ओवर हुआ था ना, शायद दो दो सुपर ओवर हुए, बताना तुम लोग को शायद ज्यादा पता होगा या मेरे को तो नहीं पता। Okay Shashikala, you are from Karnataka, okay Raj, okay ठीक है, सबने आंसर किया है। अभिलाष किंग बहुत बढ़िया, दीपक, अमित, मिसबा करेक्ट, जितेंद्र, मैंडी, भावना बहुत बढ़िया, उमेश बहुत बढ़िया। बताओ उमर गुल जो है वो कौन से खेल से जुड़े हुए हैं? सिंपल है इसका आंसर, क्रिकेट से इनका नाम जुड़ा हुआ है। उमर गुल ने अभी हाल ही में क्या किया है, अपना रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया है from all forms of the cricket. कहाँ से जुड़े हैं ये? पाकिस्तान से जुड़े हुए हैं, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। कल हुआ था ना, कल शायद दो सुपर ओवर हुए थे, ऐसा कुछ हुआ है। चलो वन लाइनर न्यूज पे आते हैं, फिर आते हैं सितंबर की न्यूज के बारे में। सबसे पहले यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने अभी हाल ही में नए सीईओ अपॉइंट किए हैं, कौन है? राज किरण राय जी को अपॉइंट यहाँ पर किया गया है। तो पहला पॉइंट तो ये हो गया। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई के अंदर। सिर्फ और सिर्फ वन लाइनर, इससे ज्यादा प्लीज कोई रिसर्च मत करिएगा। अगला सवाल आपके सामने आता हुआ, एचडीएफसी के अंदर अभी हाल ही में एमडी सीईओ के रूप में किसका अपॉइंटमेंट किया गया है? तो श्रीधर जी का अपॉइंटमेंट किया गया और इसका भी हेडक्वार्टर कहाँ पे मिलेगा आपको? मुंबई के अंदर। भैया आजकल एचडीएफसी जो है ना, ये बहुत ज़्यादा यहाँ पे पैसा लगा रहा है। कल देखे थे फ्लिपकार्ट पे बेच रहे थे वो आ, कौन सा वन प्लस फ़ोन बेच रहे थे, उसमें भी ट्वेंटी परसेंट का ऑफ। खैर तीन हुए थे सुपर ओवर, या मेरे को नहीं पता, मुझे बस इतना पता है कि दो के ऊपर ही हुआ था, मतलब एक से ज्यादा था, इतना मुझे पता है क्योंकि मैच तो इतना देखते नहीं है हम। ओके, अगला देखो यहाँ पे ऐश्वर्या श्रीधर, ये सबसे पहली ऐसी भारतीय बन गई हैं जिनको वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर के अंदर एक अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो wildlife photographer of the year award से सबसे पहली महिला कौन सी है जिनको सम्मानित किया गया? आंसर बनेगा ऐश्वर्या श्रीधर। नाम याद रखना, सवाल बनेगा तो आंसर करके आइएगा, ठीक है ना। ये देखो मौत का सौदागर, अरे बाप रे इतना खतरनाक। कस्तूरी रंजन कमेटी थी बेटा, वो कस्तूरी रंजन कमेटी थी, ठीक है। चले फिर सितंबर पे आ जाए। कितना खतरनाक तुम नाम रखे हो, कहाँ से लाए हो ये नाम, ये कला तुम लोग कहाँ से लेकर आते हो, हमको तो आज तक यही नहीं समझ में आई है। चलिए अच्छा, सितंबर की शुरुआत करेंगे। पहली चीज़ ये ध्यान रखना, क्वेश्चन नंबर्स पे मत जाइएगा क्योंकि मैंने क्वेश्चंस बहुत सारी जगह से निकाले हैं सितंबर के। और हाँ, आज दोपहर में दो बजे आपके जून 2019 का क्लास लगा हुआ है, अनअकैडमी पे है, फ्री स्पेशल क्लास है, तो उसे अटेंड करना मत भूलिएगा। पहला सवाल देखिएगा, सबसे पहले यहाँ पे पूछा जा रहा है ट्राई सर्विसेज एक्सरसाइज इंडिया और यूएसए के बीच में आपको देखने को मिली, इस एक्सरसाइज का नाम क्या है? इसका आंसर बनेगा यहाँ पे operation tiger triumph. Ajay warrior पूछा जाएगा तो ये आपका यूके के साथ में होता है। इसके अलावा संप्रीति एक्सरसाइज पूछी जाएगी तो ये किसके साथ में होती है? बांग्लादेश के साथ में इसका आयोजन होता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, लक्ष्मण रावत, इनका जो नाम है वो कौन से खेल से जुड़ा हुआ है? स्पोर्ट्स का आपको नाम बताना है। इसका आंसर क्या होगा? स्नूकर। देखो स्नूकर पूछा जाए, बिलार्ड्स पूछा जाए, दोनों में एक नाम बड़ा ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो कौन सा है? पंकज अडवाणी जी का नाम, क्योंकि आप जानते हैं ये कई बार चैंपियन भी रह चुके हैं, तो दिस इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। अगला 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 अगला, Who was selected as a Dada Saheb Phalke Award 2019? देखो एक क्वेश्चन आया था, एक क्वेश्चन आया था, लेकिन किसी बच्चे ने मुझे ये नहीं बताया था कि 2020 पूछा गया था या 2019 पूछा गया था, तो मैं आपको 19 बता रही हूँ। अब मुझे नहीं पता कि उस दिन उस क्वेश्चन में क्या पूछा गया था, क्योंकि जो आप लोग बताओगे मुझे तो वही चीज़ पता चलेगी ना, क्योंकि एग्जामिनेशन हॉल में तो आप बैठे हुए थे। चलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? Amitabh Bachchan ji is the correct answer. अगला देखिएगा, बताइए जन सूचना पोर्टल अभी हाल ही में भारत के कौन से राज्य में इसको शुरू किया गया? बताइए। अभिलाष किंग, ये तो बेटा कितनी बार बता चुके हैं। अटल टनल अगर पूछा जाएगा तो ये आपके मनाली से लेह तक जाएगा, 9.02 है। और अगर आपसे पूछा जाता है जोजिला वाले के बारे में तो ये श्रीनगर से जाएगा लेह तक और बीच में कारगिल को जोड़ते हुए जाएगा, और इसकी जो डिस्टेंस है वो है इतना। ये तो बता चुके हैं बेटा। अगला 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 क्वेश्चन का आंसर करो। <clears throat> इसका आंसर क्या बनेगा? राजस्थान के अंदर इसको शुरू किया गया। अच्छा अब देखो 2019 ही पूछा गया था, या मेरे को नहीं पता, मेरे को किसी ने ये बताया नहीं था कि ईयर कौन सा था। देखो राजस्थान में इंदिरा रसोई आपको योजना मिलेगी जिसकी शुरुआत करी गई है, ये सवाल पूछ सकते हैं तो प्लीज इसको याद रखना। अगला देखो यहाँ पे, by which year India will be eradicated by TB, यानी कि टीबी मुक्त भारत कब तक बन के तैयार हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 2025।
अगर आपसे पूछा जाता है मलेरिया के लिए तो भैया ये टारगेट हो जाएगा मलेरिया। और आजकल डेंगू के केसेस तो मतलब भगवान, ये देखो गुजरात आंसर है, मारो प्यारो राजस्थान। अच्छा चलिए अगला देखिए, name the Swedish teenager. Sweden की बात आए, क्लाइमेट एक्टिविस्ट पूछा जाए, नोबेल प्राइज के लिए नॉमिनेशन पूछा जाए 2020 के लिए, और साथ में यहाँ पर इनको एक अवार्ड से सम्मानित भी किया जाए, और वो भी अवार्ड 2019 का राइट लाइवलीहुड अवार्ड। नाम क्या बनेगा यार? Greta Thunberg is the right answer. Simple है, Greta Thunberg is the right answer. वहां पे मैसेज कैसे करें तो बेटा पहले तो मेरा जाके एक बार से चेक करना टेलीग्राम है ना, वहां से मेरा वाला जो नाम है उस पर क्लिक करोगे और आप अलग से मैसेज कर सकते हो। अगला सवाल बताइएगा, मिसेस इंडिया, मिसेस इंडिया, ठीक है। आ, देखो एक चीज बता दूं, आ, मैंने अक्टूबर सितंबर और ये आपका नवंबर दिसंबर करा दिया है, बट पता है क्योंकि रेलवे वाले बच्चे जो हैं उनके तो चांसेस ज़्यादा है ना कि जून जुलाई अगस्त ये भी पूछा जाएगा, तो मैंने दोनों को ध्यान में रखते हुए इसकी शुरुआत कर दी है। आज से क्लासेस वो होंगे, ऑल्टरनेट डेज पे ये चलेंगे, तो प्लीज़ इसको अटेंड करना मत भूलिएगा। और हाँ, शाम को छः बजे आज से वर्ल्ड ज्योग्राफी स्टार्ट होने जा रहा है और एशिया से शुरुआत होगी, तो अपना पेन कॉपी और एटलस लेके बैठिएगा शाम को छः बजे के क्लास में। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर भाई बोलो, अ, अ, अ। क्या बनेगा इसका आंसर? सिंपल है यार, Pooja Desai will be the right answer, ठीक है, बिल्कुल सही है। अगला देखो यहाँ पे सवाल क्या है, सवाल में पूछा जा रहा है यूएनसीसी के अंदर कॉप 25 का जो आयोजन किया गया, अब आपको बताना है यहाँ पर कि ये जो आयोजन है या वो मेरे ही नाम से है, current affairs by कृति के नाम से ही आपको मिल जाएगा, ठीक है। अच्छा अब ये बताओ यहाँ पर कि अगर आपसे पूछा जाए कॉप 25 यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, इसका आयोजन जो है वो कहाँ पर किया गया, या this is the easiest one, आपको याद आ रहा होगा कि इसका आयोजन होना कहाँ था, यहाँ पर, लेकिन हुआ कहाँ पर, मैड्रिड के अंदर। तो ये ध्यान रखिएगा, मैड्रिड में हुआ था, लेकिन होना कहाँ था, चिली के अंदर होना था इसको, लेकिन स्पेन के अंदर जाके ही हुआ था, ठीक है। आज का क्विज कोड क्लास के बस लास्ट में आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, तो how was the session पहले तो ये बताओ, और आपको क्विज का कोड भी हम प्रोवाइड कर देते हैं ताकि आप लोग एक बार से क्विज में जाके ज्वाइन करो। सेकेंडली ये ध्यान रखिएगा, आज आपका दोपहर में दो बजे भी क्लास रहेगा और शाम का आपका कितने बजे भी क्लास होगा, होगा होगा पॉलिटी का भी क्लास रहेगा, साढ़े दस बजे जो क्लास होता है वो क्लास भी होगा, वो होगा, उसमें कोई चेंजेस नहीं है। कितना, जून का Current Affairs दोपहर में दो बजे रहेगा। इसके अलावा शाम को छः बजे आपका वर्ल्ड ज्योग्राफी का क्लास चलेगा, ठीक है। ये है आपके लिए आज का होमवर्क। प्लीज होमवर्क जैसे कल तुम लोगों ने इतने आई थिंक वन थाउजेंड कमेंट्स से मैंने वीडियो के नीचे चेक किया था, बस इसी तरीके से जब क्वेश्चन पूछा करें तो मुझे आंसर भी वन थाउजेंड ही चाहिए होते हैं। तो कोशिश किया करिए यहाँ पर कि जब हम आपसे कोई सवाल पूछते हैं तो उसका प्रॉपर आंसर किया करो गाइस, ठीक है, ज़रूरी होता है, ठीक है। चलिए अच्छा, अब आपको हम दे देते हैं यहाँ पे क्विज, करंट अफेयर का क्विज रहेगा, आप कर सकते हैं इसको ज्वाइन। और हाँ, एक चीज़ और ये ध्यान रखिएगा, यूपीएससी बैच पूरा प्रीलिम से लेके पूरा इंटरव्यू तक आप अगर प्रिपेयर करना चाहते हो 2021 के लिए आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो। स्टेट पीसीएस के लिए भी आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि देखो ध्यान रखना दो तीन क्लासेस हो चुके हैं तो अभी भी टाइम वेस्ट मत करो। दूसरा यहाँ पर आप देख सकते हैं करना क्या है, अनअकैडमी पे जाना है, गोल सेलेक्ट करना है और आप ये बैच अवेल कर पाओगे कृति टेन कोड यूज करके, ठीक है। अगला, एसएससी हो, रेलवे हो, यूपीएसआई है, दिल्ली पुलिस है या फिर एनडीए सीरियस है, अगर आपको जीएस पढ़नी है तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो। अभी साइंस चल रहा है, उसके बाद में आपका इसके अंदर क्या आएगा, हिस्ट्री आएगा। कोड क्या रहेगा, कृति टेन। चलो क्विज का कोड लिखो जरा, five five zero six eight three. क्या है यहाँ पे, five five zero six eight three, ये आपका क्विज का कोड है। फटाक से एक बार से जाके ज्वाइन करो और प्लीज़ सभी लोग ज्वाइन किया करिए, क्योंकि ये आपकी प्रैक्टिस के लिए है, इसमें मेरी प्रैक्टिस नहीं है। तो प्लीज़ कोशिश किया करो कि सब लोग यहाँ पे ज्वाइन किया करिए। कहाँ पर होता है बेटा, ये अनअकैडमी ऐप पे होगा। अनअकैडमी ऐप ओपन करो, ऊपर जाके सिलेक्शन जहाँ पे होता है ना गोल का, वहाँ पे एसएससी सेलेक्ट करो, नीचे के साइड पे एक ऑप्शन आ रहा होगा टेस्ट, उस पर क्लिक करो, ज्वाइन टेस्ट दिखेगा, उस पर क्लिक करो, वहाँ पे ये कोड मेंशन कर दो। आपका ये जो टेस्ट है ये आठ बज के छः मिनट पे शुरू हो जाएगा। तो फटाक से इसका जो कोड है वो अपने फ्रेंड्स वगैरह के साथ में भी। तीस्ता रिवर किसकी सहायक है, कोसी मोहम्मद खालिद। बेटा तीस्ता नदी जो है वो ब्रह्मपुत्रा की है, कोसी जो है वो किसी की सहायक नहीं है, वो आपकी डायरेक्टली कहाँ से आती है, नेपाल से आती है, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं फिर आप लोगों से पहले साढ़े दस के क्लास में यूट्यूब पे, और फिर आपसे मुलाकात होगी कितने बजे, दो बजे अनअकैडमी पे। दोनों क्लासेस इंपॉर्टेंट हैं तो प्लीज़ इनको मिस मत करिएगा, ये आपके प्रॉफिट के लिए हैं, जो चीज़ें मिल रही हैं उसे मिस मत करो, ठीक है। चलिए तो फिर मिलते हैं आप लोगों से, एक बार से जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दो क्या, जय माता दी, फटाक से लिखो और करते हैं यहाँ पे सेशन को एंड। मिलते हैं आपसे साढ़े दस बजे, क्विज स्टार्ट हो जाएगा आठ बज के छः मिनट पे। Till then bye bye and take care.